दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है रियलमी ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं रियलमी की ब्रांडिंग है। मॉडल नंबर आपको बता देता हूँ, मॉडल नंबर है realme 11 5g। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है realme 11 5g। और दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं realme 11 5g को अनलॉक करने का तरीका, यानी कि इस डिवाइस का pattern, pin या password lock रिमूव करने का बिल्कुल फ्री तरीका। तो video को ध्यान से देखिए, अगर आप भी realme 11 5g use कर रहे हैं, आपकी डिवाइस pattern, pin या password lock है, तो मेरी इस video को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट पीसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप अपने realme 11 5g को अनलॉक कर पाएंगे, यानी कि इसका pattern, pin या password lock रिमूव कर पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से password lock है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। और जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो आपको इसे पावर ऑफ करना होगा। उसके बाद आपको करना क्या है, ये जो वॉल्यूम डाउन और पावर बटन है, आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट फाइव सेकेंड के लिए। ओके, फाइव सेकेंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे रियलमी का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे, जैसे ही डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे रियलमी लिख कर आएगा, आपको करना क्या है, इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेनी है। ओके, और मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस realme 11 5g पूरी तरह से recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से password lock है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, ये जो वॉल्यूम अप और पावर बटन है, इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करके रखेंगे तो आप सिंपली यहां से डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे। तो मैं सबसे पहले डिवाइस को पावर ऑफ कर लेता हूं। ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिएगा, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो अब देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकेंड के लिए। तो ये देखिए इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। अभी देखिएगा डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे रियलमी लिख कर आएगा। जैसे ही रियलमी लिख कर आएगा मैं तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लूंगा। ओके, और मैक्सिमम यहाँ पे फाइव सेकेंड तक वेट करिए तो आपकी डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, जो स्टेप्स मैंने आपको बताया बिल्कुल सेम स्टेप्स फॉलो किया और देख सकते हैं डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो गई। जब डिवाइस recovery mode पर एक्टिव होगी ना तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ चाइनीज और बिल्कुल नीचे की तरफ इंग्लिश लैंग्वेज है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हमें सिंपल यहाँ इंग्लिश पे क्लिक करना होगा। तो मैंने इंग्लिश पे क्लिक किया। अब ये देखिए जैसे ही मैंने इंग्लिश पे क्लिक किया तो यहाँ ऊपर की तरफ देखिए रिकवरी लिख कर आ गया और यहाँ नीचे की तरफ तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसका pattern, pin या password lock ब्रेक करना है।
तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है फॉर्मेट डेटा का, आपको सिंपल फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करना होगा। तो मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया तो यहाँ पे न्यू इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। सबसे ऊपर की तरफ लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा। उसके बाद यहाँ पे देखिए प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड, और यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे चार अंकों का कोड है। एक चीज ध्यान दे, ये जो चार अंकों का कोड है दोस्तों, ये कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब ये दोस्तों कि अगर आप यही सेम प्रोसेस अपने डिवाइस में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस में ये चार अंकों का कोड चेंज हो जाएगा। आपने देखा दोस्तों, मैं यहाँ से बैक जा रहा हूँ, फिर से मैं फॉर्मेट डेटा पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं ये देखिए कोड चेंज हो गया। ओके, तो कोड को लेकर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो अभी हमें करना क्या होगा, सिंपल ये जो कोड है यहाँ से आपको एंटर करना होगा। तो चलिए कोड एंटर करते हैं, वन सेवन नाइन और उसके बाद थ्री। और ये देखिए दोस्तों, जैसे ही कोड मैंने एंटर किया तो यहाँ पे न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा, उसके बाद लिखा all user data will be reset, और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसिल और फॉर्मेट। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे। तो यहाँ से मैंने फॉर्मेट पे क्लिक किया और ये देखिए प्रोसेस होने लगा, वाइपिंग प्लीज वेट। कुछ सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों फाइनली आपको ये मैसेज आ जाएगा डेटा फॉर्मेटेड। ओके, और नीचे की तरफ देखिए ओके का ऑप्शन आ गया। तो डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया, इसका मतलब अब आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो चुकी है। तो अभी आपको करना क्या होगा, ओके पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ से मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ दोस्तों जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस realme 11 5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। आपने देखा दोस्तों डिवाइस हमारी रिबूट हो गई। और अब दोस्तों आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, यानी कि चालू होने के लिए। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब आपकी डिवाइस realme 11 5g reboot होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस realme 11 5g पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी। इस video में दोस्तों मैंने आपको बता दिया realme 11 5g को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी इस video को देखने के बाद आप घर बैठे-बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने realme 11 5g को अनलॉक कर पाएंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो अभी दोस्तों डिवाइस हमारी रिबूट हुई है, आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से एक्टिव होने तक।
और ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और फाइनली डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो गई। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले आपको इस एरो पे क्लिक करना है, यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, सेलेक्ट रीजन, यहां से आपको अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ पे देखिए चार बॉक्सेज हैं, तो आपको सिंपल स्टेप बाय स्टेप इन चारों बॉक्सेस को यहाँ से चेक करना है। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से वंस अगेन आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए। ओके, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आप आ चुके हैं, इस ऑप्शन को आप ऊपर से सिंपल स्किप कर दें। ओके, अब नीचे से आपको मोर पे क्लिक करना है, वंस अगेन मोर पे क्लिक करिए, यहाँ से एक्सेप्ट पे क्लिक करिए। अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया, तो आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में यहाँ से pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैं सिंपल स्किप पे क्लिक करूंगा। ओके, बटन गेस्चर दो ऑप्शन है, आपको जो पसंद हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करिए, यहां से डन पे क्लिक करिए। ओके, और ये देखिए फाइनली Realme UI नीचे की तरफ मिलता है गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस realme 11 5g पूरी तरह से अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। इस video में दोस्तों मैंने आपको बता दिया realme 11 5g को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका है। ये पूरा फुल प्रोसेस था realme 11 5g को अनलॉक करने का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट में एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और एक चीज और दोस्तों, अगर आपको डिवाइस परचेज करनी हो realme 11 5g तो इसके सारे कलर्स, सारे वेरिएंट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.